Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Modern Study में। मैं Arsad Khan आज आपके साथ BA 2nd year का समाजशास्त्र का सेकंड पेपर यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र का पहला चैप्टर जिसका नाम है सामाजिक विघटन। आज हम इसके बारे में पता करेंगे कि सामाजिक विघटन होता क्या है। वैसे सामाजिक मतलब होता है हमारे चारों तरफ का के रहने वाले लोग से बना हुआ समाज, और विघटन मतलब होता है उसका टूटना, अलग-अलग हो जाना। तो सामाजिक विघटन का मतलब पूरी तरह से अगर संक्षिप्त में समझा जाए तो होता है कि समाज का टूटना। तो इस पर आधारित हम क्वेश्चंस देखते हैं। चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि सामाजिक विघटन की अवधारणा को परिभाषित करो, इसके प्रमुख कारणों पर प्रकाश डालो। यह 2006-2010 में पूछा गया है। या सामाजिक विघटन के कारण क्या है, इसकी टिप्पणी लिखो, 2013 में पूछा गया है। नेक्स्ट, सामाजिक विघटन के लक्षण क्या है, इस पर टिप्पणी लिखना है, 2004, 2008, 2010, 2016 में पूछा गया है। नेक्स्ट है सामाजिक विघटन की परिभाषा कीजिए तथा इसे प्रमुख कारणों को स्पष्ट कीजिए, 2013, 2014, 2015 में पूछा गया है। नेक्स्ट है सामाजिक समस्या के प्रमुख कारणों के रेखांकित कीजिए, 2013, 2014, 2015, 2017 में पूछा गया है। नेक्स्ट है सामाजिक विघटन को परिभाषित कीजिए, भारत में सामाजिक विघटन के उत्तरदायी कारकों की व्याख्या कीजिए, यह पूछा गया है आपके सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में 2018 में। तो चलिए शुरू करते हैं हम इनके उत्तर की तरफ। पहले ये सारे क्वेश्चंस एक ही है कि सामाजिक विघटन के कारण क्या है, उस पर प्रकाश डालिए, उस पर टिप्पणी लिखिए, यानी कि मेन पॉइंट जो है वह है सामाजिक विघटन पर प्रकाश डालना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सामाजिक विघटन का संबंध राजनीतिक संरचना से है। जब संरचना के शरीर के शरीर में व्याधि उत्पन्न हो जाती है तो यह शरीर का विघटन है। समाज शास्त्रियों ने सामाजिक विघटन की व्याख्या सामाजिक व्याख्या के संदर्भ में की है। सामाजिक व्यवस्था में जो भी मापदंड, मूल्य या परंपराएं निहित होती हैं, इसके विपरीत जब नई संरचना विकसित होने लगती है तो यह सामाजिक विघटन समझा जाता है। यह भी निश्चित है कि जब सामाजिक विघटन तीव्र हो रहा हो तो अनिवार्य रूप से सामाजिक परिवर्तन आता है। सामाजिक विघटन के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए एक और महत्वपूर्ण बात कहनी है। विघटन की यह अवधारणा काल सापेक्षिक होता है है। स्वतंत्रता से पहले हमारे यहाँ यदि अछूतों को मंदिर में प्रवेश दिया जाता था तो यह हिंदू समाज का विघटन था। आज इसे तरक्की या प्रगति समझा जाएगा। यह संभव है कि काल के युग में जो प्रथाएं समाज के लिए विघटनकारी मानी जाती हैं आज प्रगतिशील कही जा सकती हैं। यानी कि विघटन का मतलब होता है समथिंग चेंज, कुछ बदल रहा है। यानी कि जैसे कि पुराने समय में बताया गया है यहाँ एग्जाम्पल के रूप में कि हिंदू समाज में छोटे जातियों के लोगों को मंदिर में घुसने नहीं दिया जाता था, तो इसको तोड़ा और उनको प्रवेश दिया जाने लगा। तो उस समय तो ये समाज का विघटन हुआ, लेकिन फिर भी ये आगे चल के क्या हुआ, हमारे लिए अच्छा हुआ, तरक्की का साधन बन गया। यानी कि जिस तरह से सती प्रथा पहले था तो उसको तोड़ा राजा राम मोहन राय ने और एक समाज को एक नई दिशा मिली। तो ये उस समय तो ये समाज का विघटन था, लेकिन आगे चलकर ये समाज के लिए बहुत ही लाभकारी और प्रगतिशील कार्य था। तो सामाजिक विघटन के पॉजिटिव निगेटिव दोनों का तथ्य हो सकते हैं, आप जिसको देखना है, जिसकी नजर जैसी हो। तो चलिए शुरू करते हैं। अब कुछ दार्शनिकों द्वारा जिसका उन पर मत है उसको देखते हैं। तो परिभाषा जो इलियट और मैरिल के अनुसार जो सामाजिक विघटन की एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा समूह में सदस्यों के संबंध टूट जाते हैं अथवा भंग हो जाते हैं। पीएच लैंडिस के अनुसार सामाजिक विघटन से हमारा तात्पर्य सामाजिक नियंत्रण का इस प्रकार भंग हो जाना है जिससे संपूर्ण समाज में अव्यवस्था तथा भ्रम उत्पन्न हो जाता है। न्यूमेरिय न्यूमेयर के अनुसार सामाजिक विघटन केवल एक संतुलित दशा ही नहीं है, बल्कि यह मुख्यतः एक प्रक्रिया है। इस प्रकार उन सब घटनाओं और परिस्थितियों को प्रदर्शित करती है जो व्यक्ति और समूह की स्वाभाविक क्रियाशीलता में बाधा उत्पन्न करती है। नेक्स्ट है सामाजिक विघटन के लक्षण क्या क्या है। तो विभिन्न विद्वानों जिन पर जिन लक्षणों के आधार पर सामाजिक विघटन की प्रकृति को स्पष्ट किया है उन्हें निम्न रूप से समझा जा सकता है। नंबर वन, परिस्थिति तथा भूमिका की अनिश्चितता। समाज में कभी-कभी ऐसी दशाएं उत्पन्न हो जाती हैं जब अधिकांश व्यक्ति की परिस्थिति एवं भूमिका के बीच असंतुलन की दशा उत्पन्न हो जाती है। व्यक्ति परंपरागत नियमों के अनुसार अपनी भूमिका का निर्वाह करता है और उसे सनातनी और पिछड़ा हुआ कहा जाता है, जबकि नए मूल्यों से अनुकूलन करना स्वयं के लिए कठिन हो जाता है। यह स्थिति जीवन को बहुत अनिश्चित बना देती है। वास्तव में परिस्थिति और भूमिका की अनिश्चितता समाज में व्यापक असंतोष, निराशा और असुरक्षा को जन्म देने देकर समाज को विघटित करती है। सेकंड है आपका नियंत्रण के साधनों की शक्ति में कमी हो जाना। समाज में कभी-कभी ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है जब व्यक्ति या तो नियंत्रण के परंपराओं साधनों के अनुसार व्यवहार करना आवश्यक ही नहीं समझते अथवा स्वयं इन साधनों के रूप में रूढ़ रूढ़िगत हो जाते हैं। वे लोगों के व्यवहारों को प्रभावित करने में असफल होते लगते हैं। किसी भी समाज में नियंत्रण के अभिकरण जब अप्रभावी हो जाते हैं तो विभिन्न स्वार्थ समूहों के आचरण नियंत्रण अनियंत्रित हो जाते हैं और इस प्रकार पारस्परिक संघर्षों में की संभावना बढ़ जाती है। नेक्स्ट है आपका एकमत का अभाव, कि जनता में एकमत नहीं रहेगा तो विघटन होना ही होना है। समाज के अधिकांश सदस्य अलग अलग दृष्टिकोण को लेकर के उन लक्ष्यों को प्राप्त करने का प्रयत्न करने लगते हैं जो किसी समाज के जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण समझे जाते हैं। ऐसी स्थिति में समस्या सुलझने के बजाय उलझ जाता है और फलस्वरूप सामाजिक विघटन की संभावना उत्पन्न हो जाती है। यानी कि जब एकता नहीं रहेगा, लोगों के अलग अलग मत होंगे तो विघटन होना ही होना है। नेक्स्ट कारण है व्यक्तिवादिता में वृद्धि। व्यक्तिवादी विचारों में वृद्धि होना सामाजिक विघटन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण लक्षण है। व्यक्तिवादिता में वृद्धि होने से अधिकांश व्यक्ति समूह कल्याण को कोई महत्व न देखकर अपने निजी स्वार्थों को पूरा अपना अधिक महत्वपूर्ण समझने लगता है। धीरे धीरे इससे अनियंत्रित प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहन मिलता है, जिसके फलस्वरूप लक्ष्य की प्राप्ति के किस अनुचित और अनैतिक साधनों के उपयोग को भी बुरा समझा जा, नहीं समझा जाता। इस प्रकार व्यक्तिवादिता एक प्रक्रिया के रूप में संपूर्ण सामाजिक जीवन को विघटित कर देती है। नेक्स्ट है आपका सामाजिक परिवर्तन की तीव्रता, यानी कि परिवर्तन की गति बहुत तेज होने होने की दशा में अधिकांश व्यक्ति बदलती हुई दशाओं में जल्दी जल्दी अनुकूलन नहीं कर पाते हैं। उनकी स्थिति और भूमिका के बीच असंतुलन उत्पन्न हो जाता है, जो सामाजिक विघटन के लिए उत्तरदायी है। तो यह था सामाजिक विघटन के कारण क्या है, क्या है, किस तरह से सामाजिक विघटन होता है। या तो व्यक्ति समाज के अनुसार चेंज नहीं हो पाता है, जिससे कुछ लोग अलग कुछ लोग अलग तरह से रहने लगते हैं। और व्यक्तिवादिता मतलब अपने खुद के स्वार्थ के लिए लोग जीने लगते हैं तो भी अलग अलग हो जाते हैं लोग। मतलब इस तरह से हमारा समाज टूटता है कि ये, ये लक्षण थे उसके। तो ये था फ्रेंड्स हमारा फर्स्ट चैप्टर सामाजिक विघटन। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर हमारे चैनल पे आप नए आए हैं तो। Thank you.